हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का YRS Class में आपका स्वागत है। है तो आइए आज हम चलते हैं क्लास 10th का प्रश्नावली1.1, जो पहले चैप्टर है वास्तविक संख्याएं हैं, इंग्लिश में कहा जाता है Real number. ठीक, तो आइए हम चलते हैं प्रश्न नंबर 1 का अध्ययन करते हैं। तो प्रश्न नंबर 1 कह रहा है निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए। ठीक, तो एचसीएफ और होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। ठीक, यानी वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों संख्याओं को पूर्ण रूप से विभक्त कर सके यानी काट सके, उसे क्या कहते हैं, एचसीएफ कहा जाता है। तो यहाँ हेडिंग कह रहा है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग। पिछली कक्षाओं में आपको याद होगा कि एक फार्मूला होता है भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। ठीक, यही फार्मूला ही कहलाता है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम कहलाता है। ठीक, तो यहाँ पर ये पूरा नाम इंग्लिश में दे दिया गया है, हिंदी में इसे कहते हैं भाग विधि से। किससे? भाग विधि से। तो आइए हम चलते हैं प्रश्न नंबर 1 का अध्ययन करते हैं। प्रश्न नंबर 1 है 135 और दो सौ प-, 225 का यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग से एचसीएफ ज्ञात करना है। तो प्रश्न नंबर 1 है, एक है 135 और 225 का एचसीएफ ज्ञात करना है। तो हम देखते हैं कि इन दोनों संख्या में जो संख्या सबसे बड़ी होती है उसको लिख लेते हैं। पहले 225 बड़ा है 135 से, तो इसलिए 225 ग्रेटर देन हुआ 135। ठीक, हमेशा आप याद रखना, ठीक, छोटी संख्या से भाग करते हैं बड़ी संख्या में, यानी जो 225 है ये आपका ब्रैकेट के अंदर लिखा जाता है। ठीक, बाहर क्या है 135 से भाग करेंगे, तो जिस संख्या से हम भाग करते हैं उसे कहते हैं भाजक, जिस संख्या में भाग दिया जाता है अर्थात जो संख्या ब्रैकेट के अंदर लिखा जाता है उसे कहते हैं भाज्य। भाजक से भाज्य में भाग देने पर जो संख्या लिखा जाता है ऊपर या यहाँ पर उसे कहते हैं भाग, और जो संख्या शेष आता है उसे कहते हैं शेषफल। तो अब हम यहाँ से चलते हैं, 135 का पहाड़ा पढ़ना है 225 के बराबर या इससे कम, लेकिन 225 से ज़्यादा ना हो। तो 135 तो 270 हो जाएगा, किससे ज़्यादा हो जाएगा, तो 135 इक्यानवे 135। हमेशा हम घटाते हैं, 5 में से 5 के 0 आ गया, 2 में से 3 घटेगा ना, उधार लेंगे 12, 12 में से 3 के आपका 9 आ गया। शेषफल का मान 0 नहीं आया तो 90 है, जब शेषफल 0 न आए तब हम पहला भाजक फिर उतार लेंगे, तो आ गए 135। ठीक, तो 90 दूनी 180 जो कि इस संख्या से ज़्यादा हो गया, तो 90 इक्यानवे तो 90 हो गए, यहाँ से 5 आ गया, 13 में से 9 गए 4 आ गया। चूंकि शेषफल का मान क्या आ गया 45 आ गई है, शेषफल का मान 0 नहीं आया है। जब शेषफल का मान 0 ना आए तो उतार लेते हैं, इसके ऊपर वाला भाजक क्या है 90 दिया है। ठीक, 45 दूनी 90, यानी 45 के पहाड़े में 90 पूर्ण रूप से कट जा रहा है। ठीक, यानी इस पूरी भाग की प्रक्रिया में अंत में जिस संख्या से कट जाएगा वही आपका मासा कहलाएगा। तो यानी इस पूरी प्रक्रिया में किस संख्या से कटा है 90, 45 से कटा है, यानी 225 और 135 का मासा हो गया 45। तो नीचे लिखेंगे अतः, अतः 225 और 135 का एच सी एफ, जिसे हिंदी में कहते हैं मासा, ठीक, कितना आ गया है? 45, ये आपका आंसर हो गया। ठीक, अब हम चलते हैं प्रश्न नंबर दो की तरफ चलते हैं। ठीक, तो प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है एक सौ छियानवे और अड़तीस हज़ार दो सौ बीस का एच सी एफ ज्ञात कीजिए, किस नियम से? वही पुराने नियम से, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग से। तो यहाँ पर दो संख्या लिखा है, पहला संख्या क्या है? एक सौ छियानवे और अड़तीस हज़ार दो सौ बीस का एच सी एफ, जिसे हिंदी में कहते हैं मास, आपको ज्ञात करना है। ठीक, तो हम यहाँ से देखते हैं इन दोनों संख्या में अड़तीस हज़ार दो सौ बीस बड़ा है किससे? एक सौ छियानवे से। ठीक, किससे बड़ा है? एक सौ छियानवे से। अब जो संख्या बड़ी होगी तो बच्चों उसको हम लिख लेते हैं ब्रैकेट के अंदर लिख लेते हैं अड़तीस हज़ार दो सौ बीस। जो ब्रैकेट के अंदर लिखा जाता है यही संख्या ही क्या कहलाता है? भाज्य संख्या कहलाता है। और जो संख्या ब्रैकेट के बाहर लिखा होगा बाएं तरफ, यानी क्या है यहाँ से एक सौ छियानवे है, इसे ही कहते हैं भाजक। तो हमें करना क्या है, एक सौ छियानवे का पहाड़ा पढ़ना है तीन हज़ार अड़तीस हज़ार दो सौ बीस के बराबर या इससे कम रहे। ठीक, तो बच्चों देखिए अड़तीस हज़ार दो सौ बीस ये बड़ा है, ये आपका भाजक का कार्य करता है, एक सौ छियानवे छोटे ये आपका भाजक का कार्य करता है। तो यानी अड़तीस हज़ार दो सौ बीस में हम भाजक से यानी एक सौ छियानवे से भाग करेंगे। तो यहाँ पर क्या लिखा है, एक सौ छियानवे में अगर हम तीन से गुणा कर दें, तीन छंग अट्ठारह हासिल लगा एक, तीन नौ सत्ताईस, एक अट्ठाईस हासिल लगा दो, तीन कन्नम तीन दो पाँच, पाँच सौ अट्ठासी ज़्यादा हो गया। हमें अगर यहाँ पर तीन अंक के तीन अंक भी हम ले लेंगे, अगर तीन अंक ले लेंगे क्या बन जाएगा, तीन सौ बयासी बन जाएगा। तो इसमें हम एक सौ छियानवे में अगर दो से गुणा कर दें, दो छंग बारह हासिल लगा एक, दो नौ अट्ठारह, एक उन्नीस हो गया, और दो एक नम दो एक तीन, तीन सौ बानवे आ गए, जो कि इससे भी ज़्यादा होगा तीन, तीन सौ बयासी से। हम केवल एक बार लेके जाएंगे। ठीक, एक सौ छियानवे कन्नम एक सौ छियानवे। ठीक, तो यहाँ लिखेंगे एक सौ छियानवे कन्नम एक सौ छियानवे। ठीक, दो रुपये आपके पास किसी को देना, छः रुपये नहीं दे पाओगे, उधार लोगे बगल वाले से बन जाएगा बारह, बारह में छः घट के आ जाएगा छः आ जाएगा। यहाँ से जहाँ से उधार लेते हैं वहाँ पर उनकी कमी हो जाती है, आठ है, एक एक उधार लिया कमी हुआ तो आठ में सात बचेगा सात, सात में से नौ घटेगा नहीं, सत्रह, सत्रह में से नौ गए आठ आ जाएगा। ठीक, यहाँ पर तीन है, एक उधार ले लिया था, बचा दो, दो में से एक गए एक, यानी एक सौ छियासी आ गया। ठीक, अब एक सौ छियासी जो है छोटा है, एक सौ छियानवे जो है बड़ा है, भाग जाएगा नहीं, लेकिन भा, भाज्य में अभी कुछ संख्याएं बचे उसको हम उतार लेंगे। तो यानी ये बन गया एक हज़ार आठ सौ बासठ बन गया। अब भाग देना है एक सौ छियानवे में। ठीक, अगर एक सौ छियानवे है तो हम यहाँ से करेंगे क्या, एक सौ छियानवे का एक सौ छियानवे का गुणा कर देंगे पाँच बार, पाँच छः तीस हासिल लगा तीन, पाँच नौ पैंतालीस, पैंतालीस तीन अड़तालीस हासिल लगा चार, पाँच का नौ पाँच चार नौ, तो ये आपको मिला नौ सौ अस्सी मिल गया। पाँच छः तीस हुआ, पाँच नौ पैंतालीस, पैंतालीस तीन अड़तालीस हासिल लगा चार, पाँच का नौ पाँच चार नौ, तो कितनी बार गए एक हज़ार आठ सौ बानवे आपके नौ। तो अगर यहाँ पर हम नौ बार लेके जाएं, कितनी बार, नौ बार लेके जाएं, तो नौ छंग चौवन हासिल लगा पाँच, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी पाँच छियासी के छः हासिल लगा छः, हासिल लगा आठ, नौ एक नौ नौ, नौ आठ सत्रह। यानी जब हम एक सौ छियानवे में हम नौ से गुणा करेंगे तो ये आपका अठारह सौ से अठारह सौ बासठ से कम रहेगा। अगर हम दस बार गुणा कर दें अठारह सौ बासठ से ज़्यादा हो जाएगा। हमें कम लाना है या इस पूरे मान के बराबर लाना है। तो जब हम नौ बार लेके गए यहाँ से तो नौ छंग चौवन हासिल लगा पाँच, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी पाँच छियासी हासिल लगा आठ, नौ एक नौ नौ, नौ आठ सत्रह, ये मिला आपको सत्रह सौ चौंसठ मिल गया। अब यहाँ से हम घटा देंगे, बारह में चार घट के आ जाएगा आठ, यहाँ पंद्रह, पंद्रह में छः गए नौ आ गया, सात में सात कटा कूट बचा यहाँ से। अब शेषफल क्या आ गया बच्चों, अट्ठानवे आ गए ना, अट्ठानवे छोटा है, एक सौ एक सौ छियानवे बड़ा है, भाग जाएगा नहीं, लेकिन भाज में बचा क्या है, जीरो बचे, उतार लो जीरो, तो ये बन गया भाज्य क्या बन गया, नौ सौ अस्सी बन गया। भाजक क्या है, एक सौ छियानवे है, तो पाँच बार गुणा कर लीजिए, पाँच छंग तीस हो गया, पाँच नौ पैंतालीस, पैंतालीस तीन अड़तालीस और पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच चार नौ, यानी ये पूरी पूरी संख्या एक सौ एक सौ छियानवे से पूरा पूरा मान कर गया। तो नीचे लिखेंगे अतः अड़तीस हजार दो सौ बीस और एक सौ छियानवे का मासा, जिसे कहते हैं एच सी एफ भी कहा जाता है। तो ये आपको मिला, ये पूरा मान किस संख्या से बच्चों कटा है लास्ट में, एक सौ छियानवे से कटा है ना, तो ये आपका एक सौ छियानवे आपका आंसर हुआ। ठीक, तो आइए अब हम चलते हैं प्रश्न नंबर तीन की तरफ चल, चलते हैं। तो प्रश्न नंबर तीसरा कह रहा है आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का सेम उसी प्रकार क्या करना है, मासा ज्ञात करना है। तो दो संख्या यहाँ पर दिया है, तो तीसरा पार्ट बच्चों दिया क्या है, आठ सौ सड़सठ है, आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का एच सी एफ मासा आपको ज्ञात करना है। ठीक, अब हम देखते क्या हैं, इन दोनों संख्या में जो संख्या बड़ी होगी उसको लिख लेंगे पहले, किससे बड़ा है, दो सौ पचपन से बड़ा है। अब करते क्या है, हमेशा बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग दिया जाता है, तो इसलिए लिखेंगे आठ सौ सड़सठ डिवाइड कर देंगे दो सौ पचपन से। अगर इसे तीन बार हम लेके जाएंगे दो सौ पचपन तीन है, तो यहाँ से हो जाएगा आपका तीन पच्चे पंद्रह हासिल लगा एक, तीन पच्चे पंद्रह एक सोलह हासिल लगा तीन दूनी छः और छः दो छः एक सात आ गया, यानी सात सौ पैंसठ आ गया। अगर हम चार बार लेके जाएँ दो सौ पचपन गुणे चार तो चार पंच चार पंच छः बीस हासिल लगा ज़ीरो हासिल लगा दो, चार पंच छः बीस, दो बाईस हासिल लगा दो, चार दूनी आठ आठ दो दस, आपके ज़्यादा हो गए हैं ना तो केवल तीन बार लेके जाइए। तो तीन पच्चीस पंद्रह हासिल लगा एक, तीन पच्चीस पंद्रह एक सोलह हासिल लगा एक, तीन दूनी छः छः एक सात, यानी ये आपको मिला सात सौ पैंसठ मिला। जब हम इसी को चार बार लेके जा रहे थे गुणा कर रहे दो सौ पचपन में तो आपको मिल रहा था एक हज़ार बीस मिल रहा, जो कि इस आठ सौ सड़सठ से ज़्यादा था। तो तीन बार ले गए आपको मिला क्या, सात सौ पैंसठ मिला। अब घटाएंगे, सात में से पाँच के दो मिला, यहाँ से छः में ज़ीरो के ज़ीरो आ गए, आठ में सात एक में गया, यानी एक सौ दो आ गया। चूँकि शेषफल एक सौ दो है लेकिन ज़ीरो नहीं आया है ना, जब बच्चों ज़ीरो ना आए तो जो भाजक इसके ऊपर होगा दो सौ पचपन, इसे हम फिर उतार लेंगे। तो 102 दूनी होता है 204, अगर इसमें तीन बार लेके जाए 102 तीन तीन सौ छः हो जाएगा, जो कि इस संख्या से ज़्यादा हो जाएगा। 102 दूनी 204 हुआ, यहाँ से पाँच में चार गए एक पाँच हुआ, इक्यावन मिला, दो में से दो कटाकुट मिला। शेषफल क्या आ गया बच्चों, इक्यावन आ गया। क्या शेषफल का मान जीरो आया? नहीं, जीरो नहीं आया ना। जब जीरो ना आए तो इसके ऊपर भाजक क्या है, 102 है। ठीक, क्या इक्यावन के पहाड़े में 102 आता है? हाँ, तो इक्यावन दूनी एक सौ दो। तो अंत में बच्चों किस संख्या से कटा है, ये कटा है एक सौ दो, इक्यावन से कटा है ना, तो यानी आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का मासा क्या हो जाएगा, इक्यावन हो जाएगा। तो नीचे लिखेंगे अतः अतः आठ सौ सड़सठ और दो सौ पचपन का एच सी एफ, जिसे हिंदी में कहते हैं मासा, कितना है बच्चों, किस संख्या से पूरा पूरा मान कटा है, इक्यावन से ना, तो आपका इक्यावन ही आपका आंसर हो गया।